भारतीय क्रिकेट टीम ने सिंहली स्पोर्ट्स क्लब मैदान पर खेले गए दूसरे टेस्ट मैच के चौथे दिन श्रीलंका को एक पारी और 53 रनों से हरा दिया है। इसके साथ ही भारत ने 3 मैचों की सीरीज में अजेय बढ़त बना ली है। अपनी पहली पारी में 183 रनों पर सिमटने के बाद फॉलोऑन को मजबूर मेजबान टीम दूसरी पारी में 386 रनों पर ढेर हो गई।
फॉलोऑन को मजबूर मेजबान श्रीलंकाई टीम के दो धुरंधर भी हार नहीं बचा पाए। जी हां, दिमुथ करुणारत्ने की not out 141 run और कुशल मेंडिस की 110 रनों की शानदार शतकीय पारियों के बावजूद दूसरी पारी में श्रीलंका की टीम 386 रन ही बना पाई। श्रीलंका की दूसरी पारी को समेटने में भारतीय खिलाड़ी रविंद्र जडेजा ने अहम भूमिका निभाई। उन्होंने सबसे अधिक 5 विकेट लिए। इसके अलावा हार्दिक पांड्या ने 2 और उमेश यादव तथा रविचंद्रन अश्विन ने 1-1 विकेट लिया। अपने तीसरे दिन के स्कोर 2 विकेट पर 209 रनों से आगे खेलने उतरी मेजबान टीम ने रविवार को दिन के पहले सत्र में अपने 2 विकेट गंवाकर कुल 302 रन बनाए थे। पहले सत्र में आउट होने वाले खिलाड़ी मेलिंडा पुष्पकारा और दिनेश चांडीमल थे। इसके बाद दूसरे सत्र में टीम के खाते में 8 रन ही जुड़ पाए थे कि जडेजा ने करुणारत्ने को अजिंक्य रहाणे के हाथों कैच आउट कराकर श्रीलंका को बड़ा झटका दिया। उनके आउट होने के साथ ही टीम बिखर गई। करुणारत्ने ने अपनी पारी में खेली गई 307 गेंदों में 16 चौके लगाए। करुणारत्ने के आउट होने के बाद टीम की पारी को आगे बढ़ाने वाले एंजेलो मैथ्यूज और दिलरुबान परेरा जडेजा की गेंद पर विकेट के पीछे खड़े रिद्धिमान साहा के हाथों कैच आउट हो गए। श्रीलंका की बिखरती पारी को संभालने आए धनंजय डी सिल्वा और निरोशन डिकवेला ने 22 रन जोड़कर टीम को 343 के स्कोर तक पहुंचाया, लेकिन जडेजा ने ही सिल्वा को रहाणे के हाथों कैच आउट कर घर भेजा। डिकवेला को पांड्या ने रहाणे के हाथों कैच आउट कर पवेलियन का रास्ता दिखाया। नुवान प्रदीप को अश्विन ने शिखर धवन के हाथों कैच आउट कराने के साथ ही श्रीलंका की पारी को समेट दिया। इसके साथ ही विराट कोहली ऐसे कप्तान बन गए हैं जिन्होंने श्रीलंका में 2 सीरीज जीती है। भारत ने गॉल में खेले गए पहले टेस्ट मैच में मेजबान टीम को 304 रनों से हराया था। तीसरा टेस्ट मैच पाल्लेकेले में 12 अगस्त से खेला जाएगा। इसके बाद दोनों टीमों के बीच 5 एक दिवसीय और 1 T20 match खेले जाएंगे। DB Live की रिपोर्ट।